प्रभू प्रसाद चानल में सभी भाई भेनों का स्वागत है आज ब्रेड का हलवा बनाएंगे ब्रेड का हलवा बनाने के लिए जो सामगरी चाहिए दस बारा सुका हुआ ब्रेड स्लाइस लिया है उसको तोड़ के मिक्सी जार में डाल रही हूँ इसको एक फाइन पाउडर बना लेंगे देखिए कितना अच्छा पाउडर बन गया है तो उसके लिए जो सामगरी चाहिए तीन कप दूद लगता है तीन कप दूद दो कप ब्रेड पाउडर एक कप गुड आदा कप घी ड्राइफ फ्रूट अपने इच्छान सा काजू बादा मगरा इलाईची अब एक कड़ाई में खी डाल रहे हूँ पहले काजू बादाम को बून लेंगे देखिए ऐसा अब ये बून गया है इसको एक थाली में निकाल रहे हूँ उसी कड़ाई में जो बाकी खी है वो भी डाल रहे हूँ जो पीस के रखा था ना ब्रेड पाउडर वो भी इसमें डाल रहे हूँ अब इसको मेडियम आंच में बून लेंगे देखिए ऐसा और थोड़ा की चाहिए तो डाल सकते है देखिए ये बून ते बून ते हलका हो जाएगा थोड़ा ब्राउन कलर आना है देखिए ऐसा कलर चेंज हो रहा है देखिए कैसा हलका हो गया है ऐसा बादमी कलर आने के बाद इसमें दूद डाल रही हूँ थोड़ा दूर से डालना नहीं तो चींटा उपर गिरेगा इसको भी घूमा लेंगे और थोड़ा दूद डाल रही हूँ तीन कप दूद पड़ेगा अब इसमें गूर डाल रही हूँ इसको भी अच्छी तरह से गूमा लेंगे इलाइची पाओडर डाल रही हूँ जो तल के रखा था ना ड्राइफरूट वो भी इसमें आदा डाल रही हूँ गार्निश के लिए थोड़ा रखा है देखिए इसको अभी लेट बन करके दो मिनिट पकाएंगे देखिए कितना अच्छा ब्रेड का हलवा तयार हो गया है अभी इसको मैं सर्विंग बोल में निकाल रही हूँ जो ड्राइफरूट रका था ना उससे गार्निश कर रही हूँ ब्रेड का हलवा रेडी झाल रेडी झाल